आप सभी का आज के इस वीडियो में स्वागत है और आज हम पढ़ेंगे prepositions of, of, make of और मेक फ्रॉम, और देखते हैं इन सभी के रूल्स क्या-क्या हैं और इनको कैसे प्रयोग किया जाता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे ऑफ का यूज़। ऑफ का जो यूज़ है वो संबंध बनाने के लिए होता है और ओ डबल एफ ये ऑफ का जो यूज़ है वो दूर हटने के लिए, मतलब अलगाव के लिए होता है, सेपरेशन के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। देखते हैं कुछ example. You are a member of my family, इसका अर्थ होता है तुम मेरे परिवार के सदस्य हो। दूसरा example, she is a good student of my class, वह मेरी क्लास की अच्छी छात्र है। तो इन दोनों सेंटेंस में ऑफ का यूज़ किया गया और यहाँ पर बताया जा रहा है कि कोई ना कोई संबंध स्थापित हो रहा है, संबंध बन रहा है। इसमें वो परिवार का सदस्य है, इसमें वो क्लास का छात्र है, तो दोनों में संबंध बन रहा है। अब तीसरा एग्जाम्पल देखते हैं, you are off duty now, तुम अभी ड्यूटी पर नहीं हो। तो इसमें देखिए संबंध टूट गया, सेपरेशन का भाव हो गया। इसमें सेपरेशन कैसे हो गया, अलगाव कैसे हो गया कि तुम ड्यूटी पर नहीं हो, तो ड्यूटी से अलग हो गया। दूसरा example, she has jumped off the building, इसका अर्थ होता है वह बिल्डिंग से कूद चुकी है। वह बिल्डिंग से कूद चुकी है, इसमें उसका जो संबंध, वो बिल्डिंग पे खड़ी थी तो बिल्डिंग पे से कूदना, तो बिल्डिंग से वो अलग हो गई, तो मतलब ये हो गया सेपरेशन, अलगाव हो गया। इस तरह से हम ओ डबल एफ का प्रयोग करते हैं। अब हम देखेंगे next example, you have put off your dress, इसका अर्थ होता है तुम ड्रेस उतार चुके हो। तो जब हम ड्रेस को उतार देंगे तो हमारे शरीर से ड्रेस अलग हो जाएगी, तो ये क्या हो गया, सेपरेट हो गया। तो इस तरह के एग्जाम्पल में हम ओ डबल एफ ऑफ का प्रयोग करते हैं। उम्मीद है दोनों आपको समझ में आ गए होंगे। अब हम देखेंगे Make Of और मेक फ्रॉम का यूज़। तो Make Of और मेक फ्रॉम में क्या अंतर है वो हम देखेंगे। इन दोनों का जो प्रयोग है वो मटेरियल मतलब सामग्री के लिए होता है। Make Of का जो यूज होता है उसमें किसी भी मटेरियल की जो अवस्था है वो चेंज नहीं होती है, और मेक फ्रॉम में जो अवस्था है वो चेंज हो जाती है। इन दोनों को देखेंगे हम एग्जाम्पल के माध्यम से, तब आपको ये अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। एग्जाम्पल देखते हैं, a notebook is made of papers, इसका अर्थ होता है कॉपी पेपर से बनती है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि पेपर्स अगर कॉपी के अंदर लग जाएंगे तो पेपर तो चेंज होंगे नहीं, पेपर तो चाहे कॉपी में लगे हों या कॉपी के अलग-अलग रखे हों, तो पेपर तो पेपर ही रहेंगे। तो यहाँ पर अवस्था क्या रही, सेम की सेम, अवस्था नहीं बदली, इसलिए यहाँ पर ऑफ का प्रयोग किया।
अब हम देखेंगे दूसरा example, a building is made of bricks. इसका अर्थ होता है बिल्डिंग ईंटों से बनती है। तो एग्जाम्पल में मैं आपको बताना चाहूँगा कि ईंटों को अगर आप बिल्डिंग में लगा देंगे तो भी ईंट तो ईंट ही रहेंगी, और अगर ईंटों को अलग रख दिया जाए बिल्डिंग से तो भी वो ईंट ही रहेंगी। इसका मतलब ईंटों की अवस्था चेंज नहीं हुई, इसलिए यहाँ पर हमने Make Of का प्रयोग किया। अब हम देखेंगे Make फ्रॉम का use. Butter is made from milk. इसका अर्थ होता है मक्खन दूध से बनता है। तो देखिए मक्खन दूध से बनता है, पहले दूध था और जब दूध का जब हम मक्खन बना देंगे तो अवस्था बिल्कुल चेंज हो जाएगी। इसलिए यहाँ पर हमने Make फ्रॉम का यूज़ किया, क्योंकि मक्खन और दूध दोनों चीज़ अलग-अलग होती है। दूसरा example, sugar is made from sugar cane. चीनी गन्ना से बनती है। तो यहाँ पर आप समझ रहे होंगे कि चीनी बिल्कुल अलग चीज़ है और गन्ना बिल्कुल अलग चीज़ है। भले ही चीनी गन्ने में से बनती है, लेकिन बनने के बाद चीनी का गन्ना नहीं बनाया जा सकता है। तो अवस्था क्या हो गई, पूरी की पूरी चेंज हो गई, इसलिए यहाँ पर हमने Make फ्रॉम का यूज़ किया। उम्मीद है आपको ये सभी एग्जाम्पल्स अच्छी तरह समझ में आ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।